मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. रिटायर अफसर के घर फिल्मी स्टाइल में छापेमारी करने वाले 11 आरोपी गिरफ्तार किए गए हैं, जबकि 3 आरोपी अभी भी फरार हैं। मामला navimumbai का है। खुद को भ्रष्टाचार विरोधी अधिकारी बताकर लोक निर्माण विभाग के एक सेवानिवृत्त अधिकारी के घर डकैती करने वाले 11 आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर अपराध को सुलझाने में सफलता हासिल की है। navimumbai के ऐरोली में एक आवास पर 6 अज्ञात व्यक्तियों ने भ्रष्टाचार विरोधी अधिकारी बताकर एक सेवानिवृत्त अधिकारी के घर की तलाशी लेने के लिए घर में घुसकर नकदी और सोने के गहने, 2 कलाई घड़ियां और एक चमड़े के बैग कुल चौंतीस लाख पचासी हजार रुपये ले लिए। डरा धमकाकर और जान से मारने की धमकी देकर फिल्मी स्टाइल में अंजाम दिया। इस घटना से पूरे इलाके में सनसनी फैल गई। ऐरोली में एक सेवानिवृत्त अधिकारी के घर पर छापा मारने के लिए बिल्कुल spical 26 फिल्म की तरह खुद को भ्रष्टाचार निरोधक विभाग का अधिकारी बताकर 2 घंटे में चौंतीस लाख पचासी हजार रुपये लेकर फरार हो गए। इस घटना में 11 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है, वहीं 3 आरोपी अभी फरार बताए जा रहे हैं। विवेक पानसरे पुलिस उपायुक्त परिमंडल 1 ने इस पूरे मामले को लेकर क्या जानकारी दी है, आपको सुनाते हैं।
दिनांक 24 जुलाई को रबाड़े पुलिस स्टेशन में कांतिलाल यादव नामक एक रिटायर्ड पीडब्ल्यूडी के ऑफिसर है, उन्होंने फिरियाद दी थी कि उनके घर में 5-6 लोग आके उन्होंने एंटी करप्शन के अधिकारी है ऐसे बता के उनके घर में से कुछ, अ, अ, कैश और कुछ जेवर लेके गए थे। इस सिलसिले में हम लोग ने उसी दिन गुना दाखिल करके उसी दिन ये गुना डिटेक्ट किया है। हमारे सीनियर पीआई कोते और क्राइम पीआई ओटी और उनकी टीम, इन्होंने मुंबई, पुणे, कल्याण, डोंबिवली ये अलग-अलग जगह से अब तक 11 आरोपी इसमें से, अ, अरेस्ट किए हैं। टोटल च-, 34,80,000 का मुद्देमाल गया था, उसमें से पच्चीस लाख पच्चीस, पच्चीस हज़ार का मुद्देमाल अभी तक हम लोगों ने, अ, जब्त किया है और आगे की भी, अ, जब्ती और आगे के 2-3 आरोपी और है इसमें, ये अटक करने की कार्रवाई हम लोग कर रहे हैं।